जय साथियों, मेरा नाम है Akash kumar maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज वीडियो में बात करने वाला हूँ दिल्ली पुलिस। जी हाँ दोस्तों, Delhi Police MTS में जिनमें आप लोगों को कुक, स्वीपर, बार्बर और वाशरमैन, इसके अलावा और भी बहुत सारे पोस्टों पर आप लोगों की आठ सौ अट्ठासी पदों पर न्यू रिक्रूटमेंट आने वाली थी, लेकिन किसी कारणों की वजह से आप लोगों को वो वैकेंसी अभी तक नहीं आ पाई है। तो बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं बच्चों के कि सर इसका जो है रिक्रूटमेंट, जी हाँ दोस्तों, रिक्रूटमेंट जो है ये आप लोगों का कब आएगा। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ साथ आप लोगों को जो है सिलेबस क्या है, एज लिमिट क्या है, आप लोगों को पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। जो एज लिमिट है आप लोगों की, ठीक है, एज आप लोगों की ये जो है कब से काउंट किया जाएगा, ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो पूरी कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ और साथ साथ आप लोगों को बताऊंगा कि इसका ऑनलाइन फॉर्म, जी हाँ दोस्तों, इसका ऑनलाइन फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहा है, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक, साथ साथ चैनल पर हमारे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को नई नई भर्तियों से संबंधित जानकारी आप लोगों को हमेशा हमारे चैनल पर मिलेगी। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जो है देख लेते हैं इसकी वैकेंसी या कितना है यहाँ पर है, ठीक है। तो देख सकते हैं आप लोग एमटीएस पोस्ट है, इसमें आप लोगों को जनरल के लिए चार सौ सात पोस्ट पर वैकेंसी निकली है, एससी के लिए अट्ठावन, एसटी के लिए इकसठ और ओबीसी के लिए जो है दो सौ चौहत्तर और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए अट्ठासी पोस्ट पर वैकेंसी आई हुई है। कुल मिलाकर आप लोगों की आठ सौ अट्ठाईस पोस्ट पर आप अट्ठासी पोस्ट पर आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। एप्लीकेशन फीस, जी हाँ दोस्तों, एप्लीकेशन फीस एसटी, एससी और पीडब्ल्यूडी की जो कैंडिडेट है उनके लिए कोई भी फीस नहीं है, बिल्कुल फ्री में आवेदन कर सकते हैं। अदर कैंडिडेट जैसे कि जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, ठीक है, इनके लिए जो है सौ रुपये फीस पेमेंट करना पड़ेगा। वहीं फीमेल कैंडिडेट जो है इनको कोई भी फीस पेमेंट नहीं करना पड़ेगा, चाहे किसी भी कैटेगरी से आती हो, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं आप लोगों को इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर किस आधार पर होगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को Delhi Police MTS का सिलेक्शन प्रोसीजर जो है वो किस आधार पर होगा, तो इसके जो है चार स्टेज होंगे, ठीक है। कितने आप लोगों को चार स्टेज आप लोगों को होने वाले हैं और चार स्टेजों में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो है सबसे पहले आप लोगों का फिजिकल होगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का जो है यहाँ पर रिटन एग्जाम होगा पचास नंबर का, बीस नंबर का आप लोगों का ट्रेड टेस्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा, फिर फाइनल आप लोगों को ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आप लोगों के जो है इसके एज लिमिट क्या है आप लोगों को और एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, ठीक है। तो देखेंगे आप लोग जो है एज लिमिट आप लोगों को देख लेते हैं अठारह से लेकर पच्चीस वर्ष, ठीक है। कितना आप लोगों को अठारह से लेकर पच्चीस वर्ष तक आप लोगों को इसकी एज लिमिट यहाँ पर रखे गए हैं, ठीक है। और यहाँ पर गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग जो आप लोगों को हमेशा छूट मिलता है वो आप लोगों को छूट यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। जैसे कि एस टी एस सी वालों को जो है पाँच वर्ष का, ठीक है, ओबीसी को तीन वर्ष का छूट यहाँ पर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसमें आप लोगों को एजुकेशन क्वालिफिकेशन में टेंथ प्लस आईटीआई यहाँ पर मांगा गया है। किसी किसी पोस्ट में आप लोगों से आईटीआई नहीं मांगा गया है, किसी पोस्ट में आप लोगों से आईटीआई मांगा है। और इसका जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को फुल नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चल पाएगा कि आप लोगों को एग्जैक्ट आप लोगों का क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है।
तो फ्रेंड्स नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग जो है यहाँ पर इसके एग्जाम पैटर्न क्या होंगे। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप लोगों को एग्जाम क्वालिटी जो पैटर्न है आप लोगों को मल्टीपल टाइप आप लोगों को क्वेश्चन रहेंगे। सौ नंबर के आप लोगों को यहाँ पर टोटल क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें आप लोगों को नब्बे मिनट का टाइमिंग आप लोगों को मिलने वाला है, ठीक है। यहाँ पर इसके अलावा आप लोग जो है देख सकते हैं प्रत्येक क्वेश्चन आप लोगों को जो है एक नंबर का होगा और इसके अलावा आप लोगों को जो है कोई भी निगेटिव मार्किंग आप लोगों को इसमें नहीं देखने को मिलेगी। और पेपर जो बनेगा आप लोगों का वो इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में आप लोगों का पेपर रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे जो है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रहेगा, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के आप लोगों को रहने वाले हैं। यही न्यूमेरिकल रहेगा आपका पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के। इसके साथ साथ जो है ठीक है general awareness and current affairs में पचास क्वेश्चन रहेंगे, पचास नंबर के, टोटल सौ क्वेश्चन सौ नंबर का आप लोगों को यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को इससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है। और मुख्य इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है आप लोगों का कि आप लोगों का इसमें जो है ऑनलाइन कब से स्टार्ट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, तो इसका वैकेंसी का आप लोगों को एडवर्टाइजमेंट अभी तक जो है एसएससी की जो कैलेंडर आता है, ठीक है, उस कैलेंडर में आप लोगों को दो हज़ार चौबीस का जो कैलेंडर लॉन्च हुआ है, ठीक है, उसमें भी आप लोगों को नहीं देखने को मिला। इससे पहले दो हज़ार तेईस का कैलेंडर जो है वो भी आप लोगों को एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगी अभी भी जो है, तो उसमें भी आप लोगों को नहीं दिया गया, ठीक है। इसका न्यू कैलेंडर आप लोगों का जो आने वाला है वो अब आप लोगों का मार्च मंथ में आएगा, ठीक है। कब आएगा आप लोगों का? मार्च मंथ में इसका न्यू कैलेंडर आएगा, तो उसमें आप लोगों को इसका एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल सकता है। और यानी कि मार्च मंथ में आप लोगों का कैलेंडर जारी होगा, तो जाहिर सी बात है आप लोगों को अप्रैल मंथ में, ठीक है, कब आप लोगों का अप्रैल या फिर मई मंथ में, ठीक है, अप्रैल या फिर आप लोगों को मई मंथ में आप लोगों को इसका जो है वैकेंसी देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को अदर चैनल पर, आप लोगों को यूट्यूब पर बहुत सारे लोग बताएंगे आप लोगों का फरवरी में आ जाएगा, लास्ट जनवरी में आ जाएगा, मार्च में आ जाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। एसएससी के जो है, क्योंकि ये वैकेंसी को जो है, ठीक है, एसएससी कराती है, ठीक है, एसएससी कंडक्ट कराती है। और एसएससी के इस समय जितने भी कैलेंडर हैं आप लोग देख लीजिए, दो हज़ार तेईस का कैलेंडर, ठीक है, दो हज़ार चौबीस का कैलेंडर, इन सभी में आप लोगों को जो शेड्यूल हैं, ठीक है, सभी जो है एग्जाम शेड्यूल पहले से हैं, तो इसमें आप लोगों को कोई भी चांसेज नहीं है कि आप लोगों को Delhi Police MTS की वैकेंसी को कंडक्ट करा जाए। तो इस वैकेंसी का आप लोगों को जो है जो मार्च में आप लोगों को कैलेंडर जारी होगा उसमें आप लोगों को एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलेगा, उसके बाद ही आप लोगों को जो है उसको सेट किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को जो जानकारी मिल रही है बिल्कुल रियल इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ, आप लोग मुझ पर विश्वास कर सकते हैं। और साथ साथ वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। इससे रिलेटेड आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन है आप लोग कॉमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। बाकी मैं मिलता हूँ फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।